आज की हमारी रैस्पी है पीच केक आड़ो आजकल बहुत आ रहे हैं इसलिए पीच केक बनाएंगे और उसकी हम आइसिंग में भी सब पीचेज यूज़ करेंगे तो इसके लिए इंग्रिडेट हमारे पास 1.5 कप मैदा है 1.4 कप मिल्क पाउडर 1.4 कप शुगर पिस्वी शुगर हमारे पास 1.5 कप मिल्क में लिया है 1.3 कप पल्प है पीचेज का 1.5 कप मिल्क है और वन टीस्पून हमारे पास विनेगर है विनेगर और मिल्क को हम मिला कर रह देते हैं कर दोनों को मिल्क करके यूज करेंगे वन पोर टीस्पून में पास नेट में पाउडर है तो केक बनाने के लिए मैंने दो टीन त्यार कर लिए इंक पहले ग्रीस कर लिया और मैंने इसको डस्टिं कर ली मेदा से काम करना शुरू करते सबसे पहले हम ड्राइं ग्रीडर को करक着ए दोनों यह मारा देस्टो घ्राम मैदा और इंगे पाउडर आ यह मिल्क पाउडर बेकिंग पाउड़र बेकिंग सोड़ तो बाउड़र ,पॉल्टेस्पून सब्सूं नुवल्टेस्पेशा जल्दी से प्छाल लेते हैं तोस्टो अब हमारे तैयारी कंपीट हो ग बटर और ओयल मिक्स करके थोड़ा सा बिटिंग करते हैं जिसे नॉर्मल टेंपरेचर में आजाएं बटर और ओयल मेरे दोनों मैल्ज होगे हैं अब इसके मिल्कमेड और सबर मिला रहते हैं आप कप निल्क मेड़ें न पूर कप शुगर और की जरें मेरा ही मिक्स हो गए, मिल्कमेड और बटर, अब मैं इसमें डाल देती हूं लेमनेसंस और पीच एंसस, इधिरे वेट और ड्राइंग डिटर्स मिलाएंगे, थोड़ा सा में अधा, पीच पल्प, कर्डल मिल्क, वेट अगने, जस्मिक्स कर रहा हूं आइस्ता से मिक्स किया, अब हम इसको दो पैट जमने इतियार किये थे, दोनों पॉट्स में डाल देते हैं दोनों पॉट्स मेरे तयार है, अब इंको बेक करने जा रहे हैं, अगर ही इस सारा मिक्स्चर एक ही पॉट्स में डाल जाती, तो इसमें कम से लो मुझे तीस मिनट, पैंटीस मिनट लग जाते हैं, लेकिन अब मैंने इन दोनों को डिवाइड कर दिये, तो मेरा ही जो है, तो इसको हम बैक कर लेते हैं, 20 म. लगा देते हैं, एक मेरा पंदरा मिनट बेगा कर दोनों दोने दोने सारगे दोनों का समें दोनों, जो जादा है हो, इसपूर म Вас देब जाते हैं, तो को यह on बेख त़स्थात्यम थे जत tenta, इसको बहां चाहिते हैं इसमें हलकी से नमी है यह तियार लग रहा है यह हमारा तयार है इसको महार निकाल लेते हैं इसको 2-3 मिनट और लगा देते हैं अब अब 10 द ओधना तयार लग रहा है इसको भी चण्यूशन कर लेते हैं इसको भी चेक कर लएटे को अब 1 मिनट रह गया हमारा 19 मिनट इसके हो यह है आप 17 मिनट में यह दिए तयार गया है बिल्कुल क्लियर है हमारी टुपिक तो हमारा ही केक बे तयार है अब हम इसको सी चॉप कर लेते है तो मैंने ही दो केक जो तयार किये हैं इसके मैं पहले तीन या चार पोर्शन कर लेती हुआ थोड़ा सा उपर उपर से लग रहा है इसको थोड़ा सा काट लेते हैं ऐसे भी हो जाएगा लेकिन काट लेते हैं जरा सा और अच्छा हो जाएगा बहुत अच्छा हो स्पॉंजी बनावा है हमारा केक इसके दो पार्ट कर लिए है मैंने दोनों यही रख देती हुआ उस पहले के वी दो पार्ट कर लेती हुआ बहुत लाइट बहुत प्यारा बनावाद क्रीम बीट कर लेती हुआ नक्स्ट आप करते हैं काम श्रूब इसके नीचे बरफ रखी जा सकती है और यह काम मोर के आजा सकता है यह थोड़ा सीफ जल्दी होएगी तो यह मैं जिससे तावन जरा जल्दी सी हो जाए समर्च में अच्छी दिक्कत होती है इसके सिफने सोने में नीचे आइस कखो हाफ इसके करीब आप इसमें जिनेगर भी लालो इसके जल्दी काम करने चाहिए अच्छी करेंगे इसको अच्छी करेंगे इसको अच्छी मोईस करेंगे इसको अब यह सॉफ्ट है इसको एक बार और करते है लास में इसमें बहुत नहीं भरेंगे हम इसमें भरेंगे पीच पीचेज को मैंने चीनी और कोफो में थोड़ा सा कूप करा है खूब सारे पीचेज बनने वाले हम इसमें पीचेज आपको टेस्ट आएगा मेरे स्पॉंज में भी पीच है और फिलिंग में भी पीच जा रहा है पीच मार्केट में खूब अबलेबल हो रहे हैं बहुत अच्छे से खाएंगे अब इसको मैं इसको मैं इसको उपा लगा देती हूँ अब इसको भी मौहस कर लेते हैं यह इसकी चिकनी जो थोड़ी सी है इसको ठीक कर लेते हैं अरब कर लेते हैं इसको ताकि मौहस जो इसमें अच्छे से बजाए अच्छे से बजाए पिर से पीच के एक लेर लगाते हैं पिर से इसके ओपर मॉइस करते हैं क्रीम लगाते हैं पीचे चीनी में और थूँड़े से कॉम फ्लार में कूप करें हैं पिर लगाने हैं इसके ओपर एक और मर्ज करके लगाते हैं चारू लेर लगाने हैं क्रीम और पीचेश की लेर अब इसको कवर कर लेते हैं क्रीम हम एक बार फिर से तंडी करके बीट कर लेते हैं यह भी सॉफ चारी है वाने क्रीम क्रीम करते हैं क्रीम को दुबारा बीट करके इसके फिनिशिंग करते हैं महीन जाला करनी बड़े हैं क्रीम करें भी आपीर कर सॉफ अपर हैं साइड सोर कर लेते हैं बस इसमे जादा महीननने के जरूत नहीं और पीचे वह बड़ें अ कि ऐन आ यह तक आक रहना है आ फिनिश कर लेते हैं पाने डाल लेते हैं मिक्स कर लेते हैं डिक से अब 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 इसको थोड़ा ताम इसके ऊपर डालते हैं अब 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 आप इसको बोर्ड पे लेके जा रहे हैं तो साइड में बस यहां पर एक स्टार नोजा से बॉड़र बनाएंगे बिल्कुल यह फिनिश हो जाएगा बहुत बढ़िया बनेगा और स्वाद भी बनेगा आप इसको जरू बनाकर देखिए तेंक यू केक बहुत टेस्टी बनेगा अब बनाकर जरू देखिएगा तेंक यू कर वांगे बनाँ हम में पका जरू रंक यू धाला माई। कर वांगे बनाम देखिए भी